बुद्वार 4 जून को लोकसवाज चुनाओ 2024 की मदगर्णा के परणाम आ चुके हैं। हिमाचल प्रदेश की मंडिल लोकसवाज सीट से मशुर फिल्म एक्टर कंगना रणावत ने जीत दर्ज की है। उन्होंने अपने निकर्तम परतियंदी विक्रमादित सिंग को लगभग 74,755 वोट से हराया है। लेकिन आपको बता दें कंगना की जीत को लेकर खरकोन के परसिद जोतिसी डॉक्टर बसंसोनी ने तीन मेहने पहले ही भविश्यवानी कर दी दी। आपको बता दें कि बॉलीविट की सेरनी कही जाने वाले कंगना रणावत के बारे में जोतिसी ने एक नहीं बलकि दो बार भविश्यवानी की है। खास बात ये है कि दोनों ही बार भविश्यवानी बिल्कुल सट इक बेटी है। चुनाओ जीतने के बाद फिल्म दुनिया में तहल का मचाने वाली कंगना का राजनितिक करियर अब आगे कैसा रहेगा। चली जोतिसी से यह भी जान लेते हैं। लेकिन इससे पहले आपको वो बहुश्य वार्णिया सुना देते हैं जो जोतिसी ने की थी। दिपक जी मैंने कंगना रणावाज जी की दो बार भहिश्य वानी की है। मैंने भहिश्याण की थी कि चुनाव जीतेगी और ये आज चुनाव परिणाव हमारे सामने हैं और ये राजितिक छेत्र के अंदर चुनाव जीतने के परिश्चात अच्छे परद पर पहुशने के योग भी इनके बनते हैं जो आने अले सुए में हमको देखने को मिलेगा देखते हुए मैंने इनके जीत्य भहिश्याणी की थी returned, आप इनकी कुण्ड़ी को हम देखते हैं तो गज केफिरयोग, वाशियोग और चक्रवर्ती राजयोग इनके कुण्ड़ी में बनता है इन सब शूवव योग को देखते हुए भहिश्य में इनको उच्चबद प् नरिन्द मोदी जी की प्रधार मंत्री बनने के योग की भईश्योने की थी कि 2014 में वो प्रधार मंत्री बनेंगे और 2007 में मुख्य मंत्री बनने का प्रबर योग बनता है उस समय पूरे देश में गुजरात में गुजराकान को लेकर भाचिनता पार्टी के हालने की पुरी समभावना थी लेकिन मैनेजबेक भहिश्यों ने की थी कि एक महिला इनको चुनाव जिताएगी वेसा ही हुआ इनको एक महिला सुनिया गांडी जी ने इनको मोत का सोदागर कहा उस में पुरे गुजरात की जनता नाराज हुई और एक तरफा मोदी जी को सपोर्ट किया उसके पश्चाथ उसी समय में ने 2014 में मोदी जी के प्रदान मंतिव बनने की भहिश्योंगी की थी वो भी सभी साबिट हुई इसके पश्चाथ दुफरी भहिश्योंगी में ने मद्रबदेश सरकार की की थी जब कमल नाज जी ने शपत गरहन किया था मैंने कहा था कि 13 महीने फरकार नहीं चलेगी और सरकार गिर जाएगी और पुरना भाजपाय की फरकार बनेगी वह भी भहिश्योंगी मेरी पुर्णा रूप से सत्यों साबित हुई है आपको बता दे कि दौक्टर बसंसोनी मद्रब्रदेश के खरगोन के रहने वाले हैं और 2003 से 233 विद्या से जुड़े हुए हैं उनके दौरा की गई सभी भहिश्योंगी अब तक सही साबित हुई है देश के निवर्तमान प्रदार मंत्री नरंद्र मोदी के 2007 में फिर से गुजरात के मुक्य मंत्री बनने और 2014 में पहली बार प्रदार मंत्री बनने की भहिश्योंगी भी दौक्टर बसंसोनी ने ही पहली बार की थी और ये दोनों ही भहिश्योंगी उनकी बिल्कुल सही साबित हुई है लोकल एटिन के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट